मेरट के लिसाडी गेट थाना इलाके में उस समय हड़कम्प मच गया जब बदमाशों ने उमेद नाम के शक्स की गोली मार कर हत्या कर दी और घटना को अंजाम दे कर मौके से फरार हो गए इस गोली बारी में एक विक्ति घायल हो गया जिसे इलाज के लिए अस्पताल में भरती कराया गया जानकारी के मुताबिक मृतक उमेद पर कुछ माह पहले ही अपने साले की हत्या का मामला भी दर्ज है इस के लावा उस पर कई आपराधिक मामले भी दर्ज हैं फिलहाल फुलिस ने मामला दर्ज कर जान शुरू कर दी है उमेद पीछे से गुड़ू के पाल्टी आई इस पर गुली चला गई पता ही लगा दूंकर यह बहुत फैर हो रहे हैं वैं टास्पोर्टना कर सब आप से आ तो इतने डैड़ बोड़ी उठाकर बैंडी कर ला गई इसको यहां बेंगे बहुत दो लगें के दोनों के लेगी है और का बदने के सीमिट एक कायल आई यह अभी एक सल्मान नाम की व्यक्ति और उमेद नाम की व्यक्ति पे गोली चली है जिसमें उमेद की मौके पे बत्ति हो गई है और सल्मान को घालवस्था में यहां बहुति कराए गया है जो प्रिमरी जाज परतालू से यह पता चला है कि कुछ पुरानी रंजिश का मामला है इनकी दूर से कोई रिश्यतारी भी है जो अब तक बात प्रकाश में आई है और उसमें कोई जमिन मुमिन का मसला है वैसी बात ही जिसको ले करके पहले भी कुछ हिंसा की इतनाएं हो जो पुटे है